पंजाब में आवारा कुट्टो का आतंक रुकने का नाम नहीं ले रहा है एक ताजा मामला फाजिलका से है जहाँ एक प्रवासी मजदूर की 7 साला मासूम बेटी को आवारा कुट्टो ने नोच-नोच कर गंभीर जखमी कर दिया अस्पताल में इलाज के लिए भरती बच्ची की माता लच्मी देवी और उनके रिस्तेदारों ने बताया कि उसकी बेटी सोनल घर से खेलने के लिए गई थी रास्ते में वाक खेत में रुक गई तो वहाँ चार-पांच आवारा कुट्टो ने उस पर हमला बोल दिया और उस उसे बुरी तरह से नोच खाया उसने बताया कि जब बच्चों ने कोला हल पाया तो आसपास के लोगों ने बहुत मुस्किल के साथ बच्ची को कुट्टों से छुडवाया जिसके बाद उसे गंबीर हालत में अस्पताल लाया गया बच्ची का इलाज कर रहे डॉक्टर अ रहा है कि रहनवाले हैं आवारा कुट्टे थे तीन-चार मारी गुडिया को खालीया लैट्रिंग गई थी सौना किसी ने नहीं आपी कोई आगया बार का बंदा उसने मार मूर दिये हुगे टेले खोड़ा कि उर्या खेलने के लिए आई थी गर पे इसको उसको कुट्टे ने खाली चार पाउच कुट्टे थी और मारे गर भी आरे कि खेलन फिर हमने उंको बताया फिर रहम लोक छोडाने के लिए गई गई दिया कोg चुड़ाने क्पर उसको फुरे शरीर में खालीया पीट में कहीं गलेचे कहीं कहीं खा लिया, गुडिया का सौन, ताथ साल किया, साथ बैने एक बाई, हाथ जुन, पीके, ताड़ी जुरी करते हैं, बिचारे छो नहीं मुड़ किया, बस मैं थोड़े बच्चे बच्चे थे, मैं लोग आम लोग थे, बस चुड़ाया, उसको बच्चे बच्चे कहा हैं, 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 झाल